नमस्ते प्रियजनों, RightView Astro चैनल पर आपका स्वागत है। वृषभ राशि वालों के लिए जुलाई 2022 कैसा रहेगा, जुलाई 2022 में आप क्या अनुभव करेंगे और अंत में संपूर्ण जुलाई 2022 के दैनिक राशिफल के साथ आपकी राशि अनुसार शुभ और अशुभ दिन आप जान सकते हैं। संपूर्ण वीडियो महत्वपूर्ण है, इसलिए अंत तक बने रहिए। संपूर्ण जुलाई 2022 में आपकी राशि अनुसार कुंडली के सभी 12 भावों के फल मैं एक-एक करके आपको बताने वाला हूं, इसलिए सभी विषयों पर बात होगी। तो आइए जानते हैं आपकी वृषभ राशि के लिए जुलाई 2022 कैसा रहेगा। प्रथम भाव से शुरू करते हैं। ये भाव आपका स्वास्थ्य और व्यक्तित्व दर्शाता है। इस भाव में राशि स्वामी शुक्रदेव 13 तारीख तक रहेंगे, इसलिए 13 तारीख तक लोग आपसे प्रभावित होंगे। आपका रहन-सहन, आपका स्टाइल और आपका व्यवहार लोगों को आपकी ओर आकर्षित करेगा। इस दौरान आप उत्साहित भी रहेंगे और खुश भी रहेंगे। प्रेमपूर्ण व्यवहार के साथ आप खुशियां भी बांटेंगे। आपके मिलनसार व्यक्तित्व के कारण आपका सम्मान होगा, आपका स्वास्थ्य भी अच्छा ही रहेगा। अब बात करते हैं द्वितीय भाव के बारे में। यह भाव आपकी धन संपत्ति, परिवार और आपका वक्तृत्व दर्शाता है। 16 तारीख तक इस भाव में सूर्य और बुध का गोचर रहने वाला है और 13 तारीख से शुक्र का गोचर रहेगा। 16 तारीख तक आपकी धन संपत्ति में वृद्धि जारी रहेगी, आपके निवेश में वृद्धि होगी। शेयर मार्केट में आप निवेश करेंगे। इस कालखंड में आप अपनी बात बहुत प्रभावी तरीके से और मजाकिया अंदाज में रखेंगे। सिर्फ आपको कठोर शब्दों का उपयोग नहीं करना है, बाकी आपकी बातें दमदार और प्रेरणादायी रहेंगी। परिवार में भी हंसी खुशी का माहौल रहेगा। 13 तारीख के बाद आपके परिवार में खुशियां मनाने के लिए कोई फंक्शन हो सकता है। परिवार में प्रेम भरा माहौल बनेगा। इस कालखंड में आप अपने आर्थिक स्थिति की समीक्षा करेंगे। आपके हिसाब से सब कुछ सही से है या नहीं, इसका विश्लेषण करेंगे। अब बात करते हैं तृतीय भाव की। यह भाव आपके भाई बहन, पड़ोसी, प्रयास, प्रचार, यात्राएं, परिवर्तन ऐसी बातें दर्शाता है। इस भाव में 16 तारीख के बाद सूर्य और बुध एक साथ रहेंगे और संपूर्ण जुलाई में मंगल और बृहस्पति की दृष्टि इस भाव पर बनी रहेगी। 12 तारीख से शनिदेव भी इस भाव पर दृष्टि रखेंगे। जुलाई के शुरू में आपके भाई बहन, आपके पड़ोसी आपसे नाराज ही रहेंगे। बाद में उन्हें मनाने की, उन्हें समझाने की आप कोशिश कर सकते हैं। 16 तारीख के बाद आपके घर या जमीन जायदाद से संबंधित कोई जिम्मेदारी आप पर रहने वाली है। आपके अधिकार क्षेत्र में ऐसे विषयों में आप कुछ महत्वपूर्ण बदलाव करेंगे। इस दौरान आप बहुत सावधानी भी बरतोगे। बहुत सी बाधाओं का आपको सामना करना होगा।
संतान के हित में आप अपने निवेश में कुछ बदलाव कर सकते हैं। संपूर्ण जुलाई में आपके विरोधी आपको बदनाम करने की कोशिश करने वाले हैं। अब बात करते हैं चतुर्थ भाव की। यह भाव आपकी माता, विद्या, घर, भूमि, वाहन वगैरह और भौतिक सुख भी दर्शाता है। इस भाव में कोई ग्रह नहीं है और 11 तारीख तक शनिदेव की दृष्टि रहने वाली है। इसलिए जुलाई के शुरू में आप अपने जमीन जायदाद को लेकर आपकी नीति स्पष्ट करेंगे। इस दौरान व्यस्तता के कारण आपको आराम नहीं मिलेगा, इसलिए थोड़ी अस्वस्थता रहेगी। इस कालखंड में आपके कुछ रिश्तेदार आपसे नाराज हो सकते हैं। 16 तारीख के बाद कुछ रिश्तेदारों को मनाने के लिए आपको सफाई देनी पड़ेगी। इस कालखंड में आपके माता के स्वास्थ्य को लेकर आपकी चिंताएं बढ़ेंगी। 18 वर्ष से कम उम्र के छात्रों को पढ़ाई ज़्यादा करनी पड़ेगी। अब बात करते हैं पंचम भाव की। ये भाव आपकी संतान, ज्ञान, प्रेम और आपकी रुचि दर्शाता है। ये भाव संपूर्ण जुलाई में बृहस्पति की दृष्टि में रहेगा। आपके लिए सबसे बड़ी खुश खबर यह है कि जुलाई में आपके शेयर मार्केट के निवेश में आपको बड़ा लाभ हो सकता है। लॉटरी जैसे क्षेत्र से भी आपको धन लाभ होगा। इस महीने में संतान प्राप्ति की इच्छा रखने वालों को संतान सुख प्राप्त होगा। आपके व्यावसायिक ज्ञान में वृद्धि होगी। ईश्वरीय कृपा का एहसास होगा। प्रेम संबंधों में मधुरता रहेगी और खिलाड़ियों को अच्छे अवसर प्राप्त होंगे। अब बात करते हैं षष्ठ भाव की। ये भाव आपके शत्रु, रोग, कर्जा, आर्थिक व्यवहार और नौकरी का है। इस भाव में केतु का गोचर जारी है और मंगल की दृष्टि बनी है। 12 तारीख से शनिदेव भी दृष्टि रखने वाले हैं, इसलिए जुलाई में आपके शत्रु आपको परेशान तो करेंगे, लेकिन आप उन्हें परास्त करने में सक्षम रहेंगे। रोगों से तो आप बचे रहोगे, लेकिन लापरवाही के कारण चोट लगने की संभावना रहेगी। जुलाई में आपके ननिहाल से रिश्तों में मतभेद हो सकते हैं। अगर कोई कर्जा या उधार लिया होगा तो ऐसे लेनदार आपको परेशान कर सकते हैं। जुलाई में आपके जॉब से आप असंतुष्ट रहेंगे, जॉब छोड़ सकते हैं। कारीगरों को काम मिलाने के लिए प्रतीक्षा करनी होगी। इस बीच आपसे एक छोटा सा निवेदन है, अगर आप ऐसे ही ज्योतिष से जुड़ी जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें और पसंद आए तो लाइक भी कीजिए। अब बात करते हैं सप्तम भाव की। यह भाव आपका दाम्पत्य जीवन, पार्टनरशिप, कोर्ट केसेस और आपके विरोधी दर्शाता है। इस भाव में कोई ग्रह नहीं है। संपूर्ण जुलाई में मंगल और बृहस्पति की दृष्टि बनी रहेगी। 11 और 13 तारीख तक इस भाव पर शनि और शुक्र की भी दृष्टि रहेगी। जुलाई में आपको जीवन साथी के स्वास्थ्य की चिंता हो सकती है।
जुलाई के शुरू में आपकी व्यस्तता के कारण आप गृहस्थ जीवन में समय ना दे पाने के कारण जीवन साथी नाराज हो सकता है। इससे दाम्पत्य जीवन में दूरियां बढ़ सकती है। इस रिश्ते में आपको कुछ कठिनाइयों का सामना करना पड़ेगा। कुछ बड़े लोगों के सहयोग से ऐसी बिगड़ी हुई स्थितियों में सुधार आ सकता है। किसी भी तरह के विवादों में विरोधी आपको परेशान तो करेंगे, लेकिन आप विरोधियों को शांत करने में सफल भी होंगे। आपके व्यापार में विदेशियों से कोई डील हो सकती है। पार्टनरशिप में आपको सतर्क रहना होगा। अब बात करते हैं अष्टम भाव की। ये भाव जीवन की अनिष्टताएं, मृत्यु से संबंधित विषय, पैतृक संपत्ति, दुर्घटनाएं, धन हानि वगैरह दर्शाता है। इस भाव में कोई ग्रह नहीं है। 16 तारीख तक सूर्य और बुध की दृष्टि और 13 तारीख से शुक्र की दृष्टि इस भाव पर रहेगी। कोई ज़्यादा परेशानी नहीं है, बस आपकी बातें कुछ लोगों को कड़वी लग सकती है, जिससे कुछ लोग आपसे नाराज हो सकते हैं। जुलाई के उत्तरार्ध में अचानक धनलाभ की संभावना ज़्यादा है। जीवन बीमा से लाभ हो सकता है। अब बात करते हैं नवम भाव की। ये भाव धार्मिक कार्य, दूर की यात्राएं, उच्च शिक्षा और आपका भाग्य दर्शाता है। इस भाव में 12 तारीख से शनि का गोचर रहेगा। 16 तारीख के बाद सूर्य और बुध की इस भाव पर दृष्टि भी रहेगी। 12 तारीख से पूर्व में आपके सामाजिक कार्यों के कारण आपका सम्मान होगा। 12 तारीख के बाद राजनीति या सामाजिक कार्यों से जुड़े कुछ बड़े लोगों से आपका संपर्क होगा। अपने व्यवसाय को आगे बढ़ाने के लिए किसी दीर्घकालीन योजना पर विचार विमर्श होगा। व्यवसाय से संबंधित कुछ अच्छे अवसर प्राप्त होंगे। उच्च शिक्षा में आपकी मेहनत रंग लाएगी। आपको उच्च शिक्षा में बड़ी सफलता मिलने के कारण आपका सार्वजनिक संस्थाओं द्वारा गौरव भी होगा। 16 तारीख के बाद आपके कुछ प्रयास विफल हो सकते हैं। किसी अनचाही बात की आशंका से आप चिंतित हो सकते हैं। अब बात करते हैं दशम भाव की। यह भाव नौकरी, व्यवसाय, सार्वजनिक कार्य, पद प्रतिष्ठा और पिता दर्शाता है। 12 तारीख तक शनिदेव इस भाव में शश नामक राजयोग में गोचर करने वाले हैं। जुलाई के शुरू में आप अपने कामों में ज़्यादा व्यस्त रहेंगे। आपके काम धंधे में बड़े बुजुर्गों का सहयोग मिलेगा। आपके सभी काम बहुत ही योजनाबद्ध तरीके से होंगे। आपके व्यवसाय में वृद्धि जारी रहेगी। 12 तारीख के बाद नौकरी व्यवसाय की दृष्टि से किसी नए अवसर की खोज आप कर सकते हैं। आपके नौकरी व्यवसाय में कुछ सकारात्मक बदलाव की शुरुआत हो सकती है। इस कालखंड में पिता के कारण आपकी चिंताएं बढ़ेंगी। पिता से मतभेद भी हो सकते हैं। अब बात करते हैं एकादश भाव की। यह भाव आपकी आमदनी, सभी तरह के लाभ और मित्र दर्शाता है। इस भाव में बृहस्पति का स्वराशि में गोचर जारी रहेगा, इसलिए आपकी आमदनी में वृद्धि जारी रहेगी। आपकी आमदनी से आप संतुष्ट रहेंगे। धनी और ज्ञानी लोगों से सहयोग मिलेगा, सही मार्गदर्शन प्राप्त होगा।
ऐसे धनी और ज्ञानी लोगों से आपकी जान पहचान बढ़ेगी। अच्छे लोगों से मित्रता होगी। व्यवसाय से लाभ जारी रहेगा। संतान सुख प्राप्त होगा। संतान के कारण खुशियां मिलेंगी। मार्गदर्शक, सलाहकार, शिक्षकी पेशे के लोग, व्यावसायिक पेशेवर लोगों को विशेष रूप से लाभ होगा। अब बात करते हैं द्वादश भाव की। यह भाव आपके खर्चे, जुर्माना, विदेश, हॉस्पिटल वगैरह दर्शाता है। इस भाव में मंगल और राहु का गोचर संपूर्ण जुलाई में जारी रहेगा। 11 तारीख तक शनिदेव की दृष्टि भी रहेगी, इसलिए 11 तारीख तक आपको नौकरी व्यवसाय में, विदेश संबंधी कामों में जल्दबाजी दिखानी पड़ेगी। कुछ खास विदेशी मामलों को लेकर आप आग्रही हो सकते हैं। आपकी विदेश नीति में जल्दबाजी के कारण कुछ ना कुछ गड़बड़ियां होने की संभावना ज़्यादा है। ऐसे में ऑनलाइन व्यवहार टालने चाहिए। संपूर्ण जुलाई में बढ़ते खर्चे आपके लिए चिंता का विषय रहेंगे। अनजान लोगों के कारण नुकसान भी हो सकता है। कुछ आवश्यक इलेक्ट्रॉनिक चीज़ों की दुरुस्ती करवानी पड़ेगी। कुछ विवाद सुलझाने के लिए आपको खर्चा करना पड़ेगा। विवादों से आप परेशान होकर कोई गलती कर सकते हैं। इस कालखंड में आपको गुस्सा छोड़कर शांति का रास्ता अपनाना पड़ेगा। कर्जे को लेकर परेशानी रहेगी। आपके भाई बहन या जमीन जायदाद से संबंधित किसी नुकसान का भय आपको अंदर ही अंदर सताता रहेगा। इसका प्रभाव आपके स्वास्थ्य पर पड़ सकता है। इस तरह से ग्रह योग अनुसार जुलाई 2022 का राशिफल आपने जान लिया। अब वृषभ राशि वालों के लिए जुलाई 2022 में तारीख अनुसार कब क्या होगा। 1-2 तारीख को आपके काम सफल होंगे, कोई खुश खबर मिल सकती है। 3 से 5 तारीख को पारिवारिक जिम्मेदारी निभानी पड़ेगी। परिवार के किसी सदस्य के स्वास्थ्य की चिंता हो सकती है। 6-7 तारीख को संतान से संबंधित किसी महत्वपूर्ण विषय पर चर्चा हो सकती है। किसी निवेश को लेकर कंफ्यूजन दूर करने के लिए आर्थिक स्थिति की समीक्षा करेंगे। 8-9 तारीख को किसी समस्या का समाधान होने से आप खुश रहेंगे, स्वास्थ्य अच्छा रहेगा। 10-11 तारीख को आपकी बात मानी जाएगी, आपका मान सम्मान होगा, दूर की यात्रा भी हो सकती है। 12-13 तारीख को कुछ हासिल करने के लिए ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी। इच्छा पूर्ति ना होने से आप उदास रहेंगे। 14-15 तारीख को आपके किसी खास काम में कुछ दिक्कत तो नहीं होगी, इसे लेकर आप चिंतित रहेंगे। 16-17 तारीख को आपका काम अपेक्षाकृत होने से आप खुश रहेंगे, मानसिक शांति का अनुभव होगा। 18 से 20 तारीख को आप खुश रहेंगे, आपकी कोई बड़ी इच्छा पूर्ण होगी। 20 से 22 तारीख को दूर की यात्रा हो सकती है। किसी बात को लेकर असमंजसता रहेगी और कोई बड़ा खर्चा करना पड़ेगा। 23 से 25 तारीख को कोई मूल्यवान चीज प्राप्त होगी। आपके परिवार या आर्थिक स्थिति को लेकर कोई खुशखबरी मिलेगी। 25 से 27 तारीख को आपकी बात मनवाने के लिए आपको प्रयास ज़्यादा करने पड़ेंगे। 28 से 30 तारीख को आपके प्रयास सफल होंगे। कुछ करीबियों से मिलना भी होगा, यात्रा हो सकती है।
तीस इकतीस तारीख को घर से संबंधित जिम्मेदारियां निभानी पड़ेगी। अस्वस्थता के कारण हेल्थ चेकअप भी करवा सकते हैं। इस तरह से जुलाई 2022 में आपका अनुभव रहेगा। अब आपके महत्वपूर्ण काम करने के लिए आपकी राशि अनुसार जुलाई 2022 में शुभ और अशुभ दिन कौन से रहेंगे, इसे भी नोट कर लीजिए। एक, दो, आठ से ग्यारह, सोलह से बीस, तेईस से पच्चीस और अट्ठाईस से तीस तारीख आपके लिए शुभ फलदायी है। तीन से पाँच, बारह, तेरह और बीस से बाईस तारीख आपके लिए अशुभ है। सभी के स्वास्थ्य और सुख समृद्धि की शुभ कामनाओं के साथ विदा लेता हूं। अभी के लिए इतना ही। RightView Astro चैनल देखते रहिए, सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और कमेंट भी कीजिए। धन्यवाद।